नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको फिर से एक बार हमारे YouTube channel CMC IT program में। मैं हूं रोशन और आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं ms access 2007 या किसी भी वर्जन में डेटाबेस को प्रिंट करना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियल। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये microsoft access 2007 का विंडो है, जहाँ पे लेजर शीट नाम का एक डेटाबेस क्रिएट किया गया है। सबसे पहले मैं जाना दूं दोस्तों डेटाबेस होता क्या है। तो ms access में हम फाइल जो बनाते हैं, जिस फाइल को डेटाबेस कहा जाता है, जिसमें हम बहुत सारे records, हम मल्टीपल records हम क्या कर सकते हैं, हम स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो एक टेबल है और दो क्वेरी यहाँ पे क्रिएट किया गया है, तो इसे डेटाबेस कहते हैं। तो इस डेटाबेस को हमें प्रिंट करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ये ऑफिस बटन यहाँ पे देख सकते हैं, ऑफिस बटन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों प्रिंट ऑप्शन है। जब भी प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट, क्विक प्रिंट और प्रिंट प्रीव्यू। दोस्तों मैं एक बात जना दूं, जब भी आप किसी भी डेटाबेस को या कोई भी चीज़ को प्रिंट करते हैं तो सबसे पहले हमें चेक करना होता है कि यहाँ पे सेटिंग ठीक है कि नहीं है। दोस्तों यहाँ पे प्रीव्यू करके हम देख सकते हैं, यहाँ पे आप जब भी हम प्रीव्यू करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी जो है फिलहाल अभी इस इतना ही आपको प्रिंट होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इतना ही प्रिंट है। हमें पूरा अगर प्रिंट करना हो तो हमें क्या करना होगा दोस्तों, पेज सेटअप करना होता है। यहाँ से कर देते हैं क्लोज। तो इसे पेज सेटअप करने के लिए दोस्तों यहाँ पे प्रिंट पे जाना होगा दोस्तों, और प्रिंट पे जाकर के यहाँ पे सेटअप है, ठीक है। तो सेटअप करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्जिन है, और मार्जिन आप जो भी मार्जिन ले सकते हैं, यहाँ पे दिक्कत नहीं है, 0.5 कर सकते हैं, 0.5 कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे 0.5 कर सकते हैं और यहाँ पे भी आप 0.5 कर सकते हैं। आसानी से क्या कर सकते हैं, 0.5 कर सकते हैं। दोस्तों ये है मार्जिन, ठीक है। अगर आप हेडिंग प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे आगे चलते हैं प्रॉपर्टीज में दोस्तों क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं पोर्ट्रेट और लैंडस्केप है। अगर हम लैंडस्केप कर देते हैं तो लैंडस्केप फॉर्मेट जो है आपको ये इस तरह का फॉर्मेट मौजूद होगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे प्रॉपर्टीज में जाकर के एडवांस प्रॉपर्टीज में जाके यहाँ पे दोस्तों पेपर साइज ले सकते हैं आसानी से। तो दोस्तों इसे कहा जाता है आपको पेज सेटअप कहा जाता है। तो दोस्तों पेज सेटअप बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। जब भी आप किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करते हैं तो आपको पेज सेटअप करना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि आप किसी भी रिकॉर्ड को अच्छी तरह मेंटेन मेंशन कर सके। आप देख सकते हैं आप आसानी से जब भी हम यहाँ पे हम फाइल में जाकर के प्रिंट में जाकर के प्रीव्यू करते हैं तो आप देख सकते हैं आसानी से जितने सारे जो कंटेंट है सारे कंटेंट यहाँ पे दोस्तों आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटेंट एडजस्ट हो चुका है। अगर हम यहाँ से मिलाते हैं, अगर यहाँ से जो कंटेंट को हम आसानी से थोड़ा थोड़ा करके मिलाते हैं तो क्या होगा, और भी हम एडजस्ट थोड़ा सा हम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, आसानी से कर सकते हैं। तो इस तरह हम आसानी से हम क्या कर सकते हैं, हम मेंशन कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे फाइल में जाकर के प्रिंट में जाकर के प्रीव्यू करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे परसेंट, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, फाइल में जाकर के प्रिंट में जाएंगे और प्रिंट में जाकर के यहाँ पे प्रिंट होगा। और दोस्तों यहाँ पे एक बात मैं जना दूं कि अगर कंप्यूटर सिस्टम में प्रिंटर इंस्टॉलेशन नहीं है सॉफ्टवेयर में यहाँ पे, तो प्रिंटर हमें क्या करना होगा, कंट्रोल पैनल से प्रिंटर इंस्टॉलेशन करना होगा। और यहाँ से हम प्रिंटर एक चूज करेंगे, जो भी प्रिंटर हो वो हमें क्या करेंगे, एक चूज करना होगा प्रिंटर, ठीक है।
तो इसके बाद हमें क्या करना होगा, यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे दोस्तों। ऑल का मतलब होता है कि इसमें जितना सारे ऑब्जेक्ट है, जितना सारे पेजेस है, सब पेजेस आपको दोस्तों यहाँ पे प्रिंट होगा। पेज का मतलब होता है आपको कितना पेज चाहिए, ठीक है। यहाँ पे फ्रॉम टू, यहाँ पे जितना पेज चाहिए आप आसानी से यहाँ पे दे सकते हैं। सिलेक्टेड रिकॉर्ड क्या है दोस्तों, अगर मान लीजिए हमें ये रिकॉर्ड प्रिंट करना है तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे फाइल में जाकर के प्रिंट करेंगे। प्रिंट में जाकर के दोस्तों यहाँ पे सिलेक्टेड रिकॉर्ड पे क्लिक करके जब भी ओके करते हैं तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे आसानी से ये सिलेक्टेड रिकॉर्ड को सिर्फ हम क्या कर सकते हैं, प्रिंट आसानी से कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे प्रिंट में जाकर के प्रिंट में क्लिक करते हैं और प्रिंट में क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो आप देख सकते हैं सिलेक्टेड रिकॉर्ड, ये नंबर ऑफ कॉपीज वन। यहाँ से दोस्तों अगर मान लीजिए कि सिलेक्टेड रिकॉर्ड या कोई भी ऑल में क्लिक करने के बाद में अगर हमें दस पेज चाहिए, दस कॉपी चाहिए, तो यहाँ पे आसानी से दस कॉपी हम दे सकते हैं। जब भी ओके करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, टेन कॉपीज क्या होगा यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। तो आज का ट्यूटोरियल था जिसमें हमने सीखा कि एम एस एक्सेस 2007 या किसी भी वर्जन में हम किसी भी डेटाबेस को किस तरह हम प्रिंट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आज का ट्यूटोरियल पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ शेयर करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे बहुत सोशल मीडियाज है, आप कमेंट कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूँ। धन्यवाद।